Hello everyone, welcome to ScoreShala. आज हम देखने जा रहे हैं class 9 history का chapter socialism in Europe and the Russian Revolution, और जो टॉपिक आज हम कवर करेंगे वो है the Civil War. तो चलो डिस्कस करते हैं कि आखिर बच्चों ये Civil War क्या था। तो जैसा कि हम देखते हैं, when the Bolsheviks order land distribution the Russian army began to breakup. अब सर जो बोल्शेविक्स होते हैं वो ऑर्डर देते हैं कि सर जो लैंड है ना उसका वापस से क्या होना चाहिए, रीडिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए। ऐसे में लोगों को लगता है कि सर कि अगर हम गांव वापस नहीं गए या फिर हम अपने जो घर है वापस वहां नहीं गए तो हमें वहां पे लैंड नहीं मिल पाएगा। तो ऐसे में सर जो आर्मी होती है वो टूटना शुरू कर जाती है। सोल्जर्स मोस्टली पीजेंट्स, तो सर जो सोल्जर्स थे वो पहले थे क्या सर, वो पहले पीजेंट्स थे। तो ऐसे में सर उन्हें लगता है कि उन्हें कहाँ जाना चाहिए, वापस से उन्हें घर जाना चाहिए। Wish to go home for the redistribution and the deserted. तो सर इसके कारण वो क्या करते हैं कि सर ज़्यादा से ज़्यादा रीडिस्ट्रीब्यूशन लेने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा लैंड लेने के लिए वो अपने घर के लिए रवाना होते हैं और साथ ही साथ जो आर्मी होती है उसको वो डेजर्टेड कर देते हैं, मतलब वो खाली करना शुरू कर देते हैं। Non Bolshevik socialist liberals and supporters of autocracy condemned the Bolsheviks uprising. तो सर ऐसे में जो नॉन बोल्शेविक सोशलिस्ट होते हैं, लिबरल्स होते हैं, या फिर हम जो ऑटोक्रेसी के जिन्हें सपोर्टर्स कहते हैं, वो सभी बोल्शेविक के इस मूव को क्या करने लग जाते हैं, कंडेमेंट करने लग जाते हैं। उसे बोलते हैं कि सर ये जो आपने मूव लिया है वो गलत है। Their leaders move to South Russia and organise troops to fight the Bolshevik the Reds. अब सर जो साउथ रशिया जो एरिया था वहां पे सर धीरे धीरे जो लीडर्स होते हैं वो मूव करने लग जाते हैं और साथ ही साथ जो बोल्शेविक है, अब बोल्शेविक को एक नया नाम मिलने जा रहा है वो है दी रेड। तो सर अब रेड है तो और कलर्स भी तो होंगे। ड्यूरिंग 1918 एंड 1919 द ग्रीन्स, अब ग्रीन्स इन्हें कहा जाता था, सोशलिस्ट रेवोल्यूशनरीज को कहा जाता था, और व्हाइट्स किसको कहा जाता था, जो जार को Support करते थे। तो ऐसे में हम समझ सकते हैं हमारे सामने तीन कलर रेड, ग्रीन और साथ साथ में व्हाइट। फिर हम देखते हैं control most of the Russian empire, और ये क्या करते थे, पूरे के पूरे रशियन एम्पायर को ही कंट्रोल किया करते थे। They were backed by French, American, British and Japanese troops, all those forces who were worried at the growth of the socialism in Russia. अब होता क्या है ना sir, French, American, British, Japanese, ये सभी ट्रूप्स जो होते हैं वो ग्रीन्स वाइट्स को Support करने लग जाते हैं ताकि सर ज्यादा से ज्यादा इस ओवरऑल इस कम्युनिज्म पे, इस सोशलिज्म पे क्या किया जा सके, कंट्रोल किया जा सके, ताकि सर जो ये सोशलिज्म है वो रशिया के बाहर स्प्रेड ना हो सके। वो जो सोशलिज्म, वो जो सोशलिज्म है वो French, American, British, Japanese continent तक ना पहुंच सके। फिर हम देखते हैं as these troops and the Bolsheviks fought a civil war, looting, banditry and famine became common. तो सर ये देखा गया सर जब ट्रूप्स जो है और सर जो बोल्शेविक्स है वो Civil War लड़ रहे थे, तब सर लूटिंग, बैंडिट्री और फेमाइन जैसी जो एक्शंस होते थे या फिर हम बात करते हैं ऐसी जो एक्टिविटीज होती थी वो बहुत ही ज्यादा बढ़ गई थी।
Supporters of private property among whites took harsh step with peasants who had seized land. तो सर अब जो सपोर्टर्स थे, जो प्राइवेट प्रॉपर्टी को सपोर्ट किया करते थे, जो जिन्हें हम वाइट्स के नाम से जानते हैं, वो हार्श स्टेप्स लेना शुरू हो गए थे। अब सर हार्श स्टेप्स किसके अगेंस्ट में ले रहे थे? पीजेंट्स के अगेंस्ट में वो ले रहे थे। Such action led to loss of popular support for the non Bolsheviks. तो सर इसी के कारण धीरे धीरे अब जो नॉन बोल्शेविक्स जो थे ना वो फेमस होते जा रहे थे। By January 1920 the Bolsheviks control most of the former Russian empire. पर सर देखा जाता है जनवरी 1920 तक जो बोल्शेविक्स होते हैं वो most of the former Russian empire को कंट्रोल कर लेते हैं। They succeed due to the compare they succeed due to cooperation with non Russian nationalist and Muslim Jadidist. तो सर ये देखा गया कि उनको सक्सेस क्यों मिल रही थी, क्योंकि सर वो कॉपरेशन कर रहे थे non nationalist, non Russian nationalist और साथ ही साथ जो मुस्लिम जैडिडिस्ट थे उनके साथ। फिर हम आगे देखते हैं cooperation did not work where Russian colonist themselves turn Bolsheviks. पर सर जो कॉपरेशन है वो वहां वर्क नहीं कर रहा था जहां पे सर जो रशियन कॉलोनिस्ट थे वो खुद में ही क्या बन चुके थे, वो बोल्शेविक बन चुके थे, वहां पे ये कॉपरेशन काम नहीं आ रहा था। In Khiva in Central Asia Bolshevik consist brutally massacred local nationalists in the name of the defending socialism. तो सर एक खीवा है, खीवा कहाँ पे है सर? सेंट्रल एशिया का एक पार्ट है, एक जगह है। बोल्शेविक जो कॉलोनी थी वहां पे ब्रूटली मैसेकर किए जाने लगे बोल्शेविक्स के द्वारा। अब सर बोल्शेविक्स ने इन्हें क्या नाम दिया कि सर जो हम मैसेकर कर रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ क्या है सर, वो सिर्फ और सिर्फ हमारे सोशलिज्म को बचाने का कुछ हमारा ट्राई है, हमारा उसमें कुछ प्रयास है। In this situation many were refuse about what the Bolsheviks government representative. In situation में देखा गया कि सर कई सारे जो लोग थे ना वो बहुत कंफ्यूज हो चुके थे कि सर आखिर जो गवर्नमेंट है वो क्या रिप्रेजेंट करना चाह रही है। Partly to remedy this, most non-Russian nationalists were given political autonomy in the Soviet Union. तो सर सोवियत यूनियन में कहीं कहीं जगहों पर पॉलिटिकल ऑटोनॉमी भी दी जाने लगी थी। The state the Bolsheviks created from the Russian Empire in December 1922. तो सर ये देखा गया कि एक स्टेट बना दिया गया बोल्शेविक्स के द्वारा और सर इस स्टेट ने ऑल ओवर जो रशियन एम्पायर था पुराना वाला फॉर्मर जो रशियन एम्पायर था उसे कंट्रोल कर लिया था। कब सर? दिसंबर 1922 में। But since this was combined with unpopular policies that the Bolsheviks forced the local government to follow, like the harsh discouragement of the nomadism, attempts to win over different nationalists were only partly successful. तो बच्चों आज के इस टॉपिक में इतना ही। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। Thank you.